Hello friends, cook with taste channel में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बनाएंगे क्रिस्पी करारी मसालेदार aloo baingan ki sabji. आप भी इस स्टाइल से aloo baingan ki sabji एक बार ज़रूर बनाएं, आपको भी बहुत ही पसंद आएगी। तो आइए बनाते हैं aloo baingan ki sabji. इसके लिए हम बैंगन और आलू को काट लेंगे। बैंगन और आलू को इक्वल साइज़ में काटें। ये देखिए, मैंने बैंगन को भी लंबा लंबा काट लिया है और आलू को भी लंबा लंबा काट लिया है। बैंगन काटने से पहले पानी में थोड़ा सा नमक डाल दें, जिससे कि बैंगन हमारे काले नहीं पड़ते। इसके बाद हम आलू को स्ट्रेनर में रख देंगे, जिससे कि इसका सारा पानी निकल जाए। तब तक हम मसाला रेडी कर लेते हैं। मसाला रेडी करने के लिए कढ़ाई में एक चम्मच हम सौंफ डालेंगे, डेढ़ चम्मच जीरा डालेंगे, थोड़ी सी काली मिर्च के दाने डालेंगे, दो से तीन साबुत लाल मिर्च डालेंगे और एक तेज पत्ता तोड़कर डाल देंगे और सभी मसालों को जीरा के ब्राउन होने तक हम भून लेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर मसाले को भूनें। ये देखिए फ्रेंड्स, मसाला हमारा भून गया है, बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। इस स्टेज पर गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और मसाले को ठंडा करके हम इसे दरदरा पीस लेंगे। Aloo baingan ki sabji हम सरसों के तेल में बनाएंगे, क्योंकि सरसों के तेल में यह बहुत ही क्रिस्पी बनती है। सरसों के तेल को अच्छे से गर्म होने के लिए रख दें। इसके बाद एक चुटकी इसमें नमक डाल दें, जिससे इसमें से स्मेल बिल्कुल भी नहीं आती। पता ही नहीं चलेगा कि आपने सब्जी को सरसों के तेल में बनाया है। इसके बाद हम इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा डालेंगे और बारीक कटा हुआ दो से तीन कलियां लहसुन डाल देंगे और लहसुन को पिंक होने देंगे। जैसे ही लहसुन पिंक होने लगे हम इसमें आलू डाल देंगे। ये आलू को मैंने स्ट्रेनर में डाल दिया था, इसका सारा पानी निकल चुका है। अब हम इन्हें भून लेंगे। आलू पर गोल्डन क्रिस्पी कलर आने तक हम इन्हें भून लेंगे। जब आलू पर गोल्डन क्रिस्पी कोटिंग आ जाती है तब सब्जी का टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है। गैस की फ्लेम को हाई करेंगे और इसे ढककर पकाएंगे, जिससे कि इसके ऊपर गोल्डन क्रिस्पी कोटिंग आ जाएगी। गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई रखें। बीच-बीच में हम इसे चेक कर लेंगे और एक बार इसकी साइड को चेंज कर देंगे और हर साइड से गोल्डन क्रिस्पी कलर आने तक इन्हें भूनेंगे। हम इसे दोबारा से कवर कर देंगे और मसाले को ये देखिए हमने दरदरा पीस लिया है। अब हम आलू को दोबारा से चेक कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, आलू हमारे क्रिस्पी हो गए हैं। इस पर बढ़िया सी क्रिस्पी सी कोटिंग आ गई है। अब हम इसमें अपने बैंगन भी डाल देंगे। बैंगन को भी स्ट्रेनर में निकाल लें, जिससे कि इसका सारा पानी निकल जाए। इसे भी आलू के साथ मिक्स करेंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई रखेंगे और इस पर भी बढ़िया सी कोटिंग आने तक हम इसे भून लेंगे।
बैंगन हमारे जल्दी गल जाते हैं, इसीलिए आलू को हमने पहले डाला है, क्योंकि आलू को गलने में थोड़ा टाइम लगता है। अब हम इसमें स्वादानुसार नमक डाल देंगे और आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। मिक्स कर देंगे। ये आलू बैंगन की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। अगर आपके बच्चे भी बैंगन खाना पसंद नहीं करते हैं तो इस रेसिपी को फॉलो करके आलू बैंगन की सब्ज़ी एक बार ज़रूर बनाएं, बच्चे भी चट कर जाएंगे। गैस की फ्लेम को अब लो टू मीडियम करेंगे और इसे ढककर पकाएंगे, जिससे कि आलू और बैंगन हमारे सॉफ्ट हो जाएं। आलू और बैंगन हमारे सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसमें मसाला डाल देंगे। एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और ये जो मसाला हमने दरदरा पीसा है, एक से डेढ़ चम्मच यह भी डाल देंगे। अगर आपका मसाला बच रहा है तो आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। जब आप नेक्स्ट टाइम सब्जी बनाएंगे तो इसका यूज़ कर सकते हैं। आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और आधा छोटा चम्मच चाट मसाला डाल देंगे। इससे सब्जी का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। दो से तीन हरी मिर्च डाल देंगे और बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और दो से तीन मिनट के लिए हम इसे ढककर पकाएंगे, जिससे कि सारे मसालों का टेस्ट हमारे आलू बैंगन पर अच्छे से आ जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी क्रिस्पी करारी aloo baingan ki sabji हमारी रेडी है। देखकर आपका भी मन कर रहा है ना बनाने का, तो आज ही ज़रूर बनाएं। हाँ तो फ्रेंड्स, aloo baingan ki sabji की रेसिपी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching, good bye. आप हमारी ये रेसिपीज़ भी ट्राई कर।